वेलकम टो वाइफाई स्टेडी चेंजिंग दा वे ओफ लर्णिंग स्वागत आप सभी का इंडिया के नमबर वन स्टेडी चैनल वाइफाई स्टेडी में तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग क्या हाल चाल ले आप लोग के डो जैसा कि मैंने आप लोगो बताया तम एक वोन्स होती है तो बेसिकली अगर आप लोग चीजे रटेंगे तो आप लोग को बहुत दिकत आएगे लेकिन अगर आप लोग समझेंगे कि कौन सी चीज कहां पर होती है आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं ठीक है फ्रेंट्स तो जल्दी से एक बार लाइक कर किते वो जूट चुके होंगे और इसको एक बार जादा से जादा आप लोग शेयर कर दीजिए हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्रेंट्स स्केलेटन सिस्टम यानि कंकाल तन्त्र हम लोग स्टार्ट करते हैं ठीक है चलिए फ्रेंट्स इससे पहले में स्टार्ट करूं आप को छोटी सी चीज मैं तो आप लोग पर जाके फ्रेंट मुझे फॉलो कर लिजी नाम सर्च कर लिजी और यहाँ पर special classes में आप लोगों को मेरी फी क्लास में जाएगी special classes में मेरी बहुत सरी free classes होती है तो आप लोग इसको अटेन्ट करिये हैं चलिए मरेद करते हैं हम लोग human skeletal system अंकाल टंट्र तते हैं आप लोगों को मतलब ने बनाते हैं आपके क्या बनाते हैं तीश्चू बनाते हैं और टेशू मिल कि आपकी पूरी complete body मिलती है, या नी अगर मैं human body की बात करूँ तो उसमें बहुत सारे system होगे कौन कौन से system होगे friends आप लोगों का excretory system होगा ठीक है या आप लोगों का फ्रेंट से nervous system होगा, circulatory system होगा, ठीक है digestive system होगा, आप लोगों का X-cretory system होगा, यह आपका circulatory system है, ठीक है, यह दोनों same अगए कि अच्छा, ठीक है, यह आप लोगों का friends कौन सा हो जाएगा, dad justice system हो जाएगा, और एक आप लोगों का skeleton system हो जाएगा, तो मैं बात क्या कर रहा हूँ, हमारी body में different different systems होते हैं, अब friends system में क्या होते हैं, क्या different different organ होते हैं, क्या अंग होते हैं क्या, जैसे मैं अगर बात करूँ, जैसे digestive system की अगर हम लोग बात करें, पाचन तंतर की अगर हम लोग बात करें, तो क्या इसमें केवल एक ही औरगन होगा क्या एक ही औरगन होगा क्या नहीं digestive system क्या होता है वो system जो खाने के digestion में use होता हो यानि जो भी आप लोग फूर्ड खा रहे हो obviously बात है friends वो एक complex होता है जटिल होता है आपकी body उसको dietly absorb नहीं कर पाती तो आपकी body उसको digest करती है और body का वो system जो उसको digest कर रहा है उसका पाचन कर रहा है उसको हम लोग बोलते हैं digestive system यानि पाचन तंत्र हैं तो similarly friends जैसे हम लोग बात करना है skeletal system की तो skeletal system में भी क्या एक ही organ होगा क्या कुछ एक ही चीज़ होगी के नहीं skeletal system में भी friends आपकी bones होगी हड़िया होगी cartilage होगी उपास्ति होगी सारी चीज़ आप लोगों के muscles होगी मासपेसी होगी अब जैसे हम लोग बात करते हैं friends जैसे आपके पाचन तंत्र होता है इसका काम क्यों होता है डाइजेशन करना तो similarly क्या skeletal system होगा आपका यह जो कंकाल तंत्र होगा इसका भी कुछ कारे होगा क्या बिल्कुल कारे होगा तो इसके कारे समझने से पहले हम लोग समझता है इसमें होता क्या-क्या है ठीक है तो फ्रेंट जो भी आपका मानौ का कंकाल तंत्र होता है human का जो skeletal system होता है वो किस-किस से मिलके बना होता है friends bone से यानि हड्डियों से बात करते है friends और किस से मिलके बना होता है ligament से मिलके बना होता है और tendon से मिलके बना होता है जिसको हम लोग हिंदी में क्या बोलता है और लुगमेंट को इस तना यू बंदन बोलते हैं अब क्योशन यह आता है कि लीगमेंट क्या होता है और आप लोग का टेंडंस क्या होता है तो फ्रेंट जो लीगमेंट होते हैं यह क्या होते हैं यह बोन से बोन को जोडते हैं हड्डियों से हड्डियों को जोडते हैं इतना part skeleton system का होता होगा तो friends आपके body का जितना भी weight है उसका 50% जो weight होता है भार होता है वो किसका होता है skeleton system का होता है यानि कंकाल तंत्र का होता है clear कि फ्रेंट समसब करके बतागी यह आई होप यह चीज क्लियर होगी ठीक है तो मैंने दो चीज अभी हम लोगों ने समझी कि आपका skeleton system किसकी से मिलके बना होता है आपकी बोन से मिलके बना होता है हड्डियों से मिलके बना होता है clear इसमें लीगामेंट होते हैं टेंडन होते ह कि यह उसमें डिफ्रेंस है लीगामेंट्स बॉन से बोन को जोड़ता है तेंडन को जोड़ता है और अगर पूरी बॉड़ी की वेट की बात करें तो इसमेंगेंट होता है वहaching Channel system का होता है अब हम लोग बात करते हैं इसका function क्या है यह skeletal बोलू, skeleton बोलू बात है कि यह कंकाल कंत्र से हो क्या रहा है, इसके function क्या है, तो friends, पहले-पहले हम लोग बात करता है कि number of bones कितनी होती है, फिर हम लोग इसके function समझता है, तो अगर मैं bones की बात करूँ तो friends, adult में जो number of bones होती है, वो 206 होती है, लेकिन अगर हम लोग एक जैसे body के growth होती है, तो जो bones होती है, diffuse होती है, वो single bone में मैं, जैसे हम लोग कभी, जैसे हम लोग rib cage पड़ेंगे, पसली पड़ेंगे, तो उसमें हम लोग देखेंगे, friends, पाच आप लोगों की bones है, मिलके एक बंद रही है, चार मिलके एक बंद रही है, ठीक है, तो वो कारण adult में 206 हड्य होती है, अब हम लोग बात करते हैं, function क्या है, skeletal system के, है ना, यानि जो आपका कंकाल तंतर है, उसके क्या क्या का रहे है, अगर friends, आप लोग का अंदर धाचा नहीं होता, ठीक है, जैसे आप लोग बड़ी-बड़ी building मनाते हो, friends, उसमें क्या लोहे के सर system होता है, कंकाल तंतर होता है, वो सेम आप लोगों के जैसे buildings में लोहे के सरीये लगते हैं, बिल्कुल सेम उसी की तरह कादय कर रहा है, तो ये आपको friends, क्या देता है, पहली चीज़ तो support देता है, आपको friends, जो आपकी body होती है, उसको support देता है, साहरा देता है, shape देता है आकार देता है, ठीक है, यहाँ पर एक point और note कर लिजी, shape भी देता है, आकार भी देता है, ठीक है, next हम लोग बात करते हैं, friends, हम लोग चल पाते हैं, वो किसकी वज़े से, जैसे मैं अगर अपने ये हाथ का movement कर पा रहा हूं, तो किस वज़े से कर पा रहा हूं friends, जरूर य connection हम लोग बात करते हैं, friends, protection, या नहीं, आपका जैसे मैं बात बता हूं, friend, जो hurt होता है, जो रिद्य होता है, वो किसके बीच में होता है, rib cage है, जो पसलिये होती है, उसके बीच में होता है, तो friend, जो आपके internal organs होता है, क्या ये उसका protection कर रहा है, ये नहीं कर रहा है, जैस में different different bones होती है अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे तो क्या मैं बात कर सकता हूं इसका एक और function क्या हो जाएगा protection होती है जिसमें liquid flow करता है जिसको लोग बोलते बोन मेरो हम लोग आगे हम लोग समझेंगे अभी जश्में आप लोगों को बता रहा हूं कि क्या क्या इसका function होगा नेक्स हम लोग बात करते हैं फ्रेंड्स हड्डियों में आपके मिनरल से भी स्टोर रहते हैं क्लियर इसका skeleton सिस्टम होता है उसका एक और क्या function हो गया फ्रेंड्स स्टोरेज ऑफ मिनरल्स जैसे calcium इसमें रहता है फॉस्फोरस रहता है ठीक है तो आई होब आप लोगों को इसके function समझ में आग गये होंगे तो वे एक एक चीज करें थमसब करके बता दीजिए यहां तक को डाउट होतों कोई दिक्कत नहीं है थमसब कर दीजिए जल्दी से थमसब करके बता दीजिए फ्रेंड्स ही चीज़े क्लियर है मैं आप लोगों को function repeat करता हूं कौन कौन से हो जाएगा एक तो shape and support आपकी body को shape and support देना ठीक है आ अब भी उपर वाले की डैसे अपनी body बिल्कुल सही है आपकी बिल्कुल सही होगी जैसे अगर कोई किसी का heart movement नहीं हो पा रहे है friends तो जरू उसके skeleton system में problem है समझ पार हो बात को तो friends उस body की shape बिगडेगी नहीं बिगडेगी तो friends पहला चीज क्या है support and shape provide करता है दूसरी ब बात करते हैं friends इसमें blood cells का production होता है और हम लोग बात करते हैं जो minerals होता है खनीज होता है उसका भी storage होता है जैसे calcium हो गया फासफोरस हो गया अब बात करते हैं friends blood cell production की देखिए फ्रेंट जो blood cell का production होता है न इस process को एक term नाम दिया जाता है that is hematopoiesis ठीक है that is hematopoiesis hematopoiesis अब मैंने आप लोगों को बताया कि जो hematopoiesis है वो क्या है basically blood cell का production है यानि जो आपके blood cells होती है उनका production करना उसका उत्पादन करना clear तो यहां पर होता क्या है friends यह आप लोगों की bone दिख रही है क्या bone दिख रही है क्या इसके बीच में friends cavity होती है गुवा होती है ठीक है और इसके अंदर एक liquid होता है that is the bone marrow यानि जिसको अस्थी मज्जा बोलते हैं तो इसमें friends आपकी blood cells का क्या होता है production होता है ठीक है अगर हम लोग बात करें friends adult की और आपके child की तो बच्चों में जो friends यह process होता है कौन सा process blood cell का production होता है यानि hemtopoiesis होता है यह कहां पर होता है कौन सी हट्डियों में होता है तो प्रेंट जो जांग की है न था की जो आप लोगों की हड्डि होती है femur में होता है छाप के होते हैं अगर हम लोग बात करें hlnd किसमें adult में आप लोगों तो इसदी हो गया यानि leg स्टन्व्यक्य वते हैं तो आप ये क्या है अप लोगों के पैल विस्केसी करते हैं कि कौन सी आप लिगे हैं के फीमर क्या होता है सब्चेश्ट मैंने आप लोगों को यहांपर एक च्छोटी चीज बताइए कि आपके जो हड़ी होती है उसमें ब्लड सेल का प्रोड़क्शन होता है कहां पर होता है वो चीज़े हम लोग उने डिसकस करी है अब हम लोग समस्ते हड्डियों के बारे में हम लोग चलेंगे तो जो आपका skeletal system है यानि कंकाल तंत्र है इसमें different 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 तरह की हड्डिया है जैसे मैं आप को बोलूँ जब हम लोग chemistry पढ़ता हैं वहाँ पर कितने तरह के element है different different element है आप लोग एक के को तो याद नहीं दख सकते हैं hydrogen ऐसा है इसके property यह है इसके साथ में reaction करेंगा तो यह देगा फिर helium की बात करें फिर lithium की फिर बेलियन की विबोरों की काफी discuss हो जाएगा न कि एक खड़ी की पार में हम लोग समझें इसमें यह होता है इसमें यह होता यह यहां पाई जाती है तो बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए complicated हो जाएगा तो इसको हम लोग दो पार्ट में पढ़ता है एक घल जोग आप लोगों की अच्छिय कंकाल तंत्र एक उथे कंकाल तंत्र का सबता है यह होता है और आप लोग का appendicular skeletal system क्या होता है friends axial आप लोग सभी जानते होंगे अक्ष एक axis आप लोग जानते होंगे तो friends इसमें क्या होता है आप लोग दो चीज देख पार होंगे एक diagram यह रहा होगा एक diagram यह तो यहां पर मैं कुछ bones की बात कर रहा हूं जैसे यह वाली bones हो यह वाली bones हो यह वाली bones हो friends क्या यह एक access में है क्या क्या यह access में क्या तो इस axial skeletal system जो होगा इसमें हम लोग किस के बारे में बात करेंगे इस कल के बारे में बात करेंगे खोपड़ी के बारे में बात करेंगे friends आप लोग के रिप करेंगे ठीक है पसलियों के बारे में बात करेंगे यहाँ पर एक और होती है इस टंड़म जिसको हम लोग बोलते हैं चैस्ट बोन भी बोलते हैं च्छाथी के अड़ी भी बोलते हैं और एक्षिय इसके अलावा अब इसके अलावा जो भी है friends बतलब basically मैं green जो शो कर रहा हूं वो हम लोगों को पढ़ना है और इस वाले में green कौन से यह वाला है तो यह एक्सिस पर के नहीं एक्सिस के साइड में एक्सिस से कुछ इसेंटिसी में न तो यह हाथ के बारे में ठीक है पैर के बारे में यह हम लोग किस में पढ़ेंगे फ्रेंड्स आपके उपांगी कंकाल तंतर में पढ़ेंगे जल्दी से बताओ थमसब करिए फ्रेंड्स कहानी क्लियर है कहानी क्लियर है कहानी क्लियर है इसको हिंदी में क्या बोलते हैं सारी चे बतारों को टेंशन आलो आप और आप लोग जो बोन्स का नाम होंगे इंग्लिश में याद रखिए क्योंकि जो एक्जाम में भी सिधे इंग्लिश में समझता है एक्सियल ठीक है फिर हम लोग उसके बाद में समझेंगे फ्रेंट्स कौन सा एपेंडिकुलर यानि उपांगी है तो इसका एक बार ओवर्व्यू देता है जैसे कि मैंने बताए फ्रेंट्स एक्सिस के अलॉंग जो आप लोग के जो भी बोन्स आ रही है तो आपकी इसके बार में फ्रेंट्स ही आपको वर्टीवल कॉलम है पुरा इस रावा कुछ आ रहा है इसके अलावा कुछ अरा नहीं आ तो इसमें आप लोगों कि फैंट्स क्या क्या आ जाएगा इसमें आप लोगो को क्या रखेंड जो आपकी एर होती है न कान कान की हड्डिया भी हम लोग इसी में काउंट करते हैं ठीक है अभी हम लोग बात करेंगे कहां पर काउंट करेंगे यह बात क्लियर हो गई ठीक है अब बात हम लोग करता है एक्सिस के अलावा जो भी है फ्रेंट एक्सिस के अलावा जो होती है तो बाकि के कितनी बच्ची 124 124 होती है क्या यहां तक कोई दिक्कत है कि बताओ को दिक्कत है बहुत तेज करवारे हो ठीक है ठोड़ा स्पीड स्लो कर लेते हैं और बताओ क्लियर और बताइए चलिए अब हम लोग बात को समझते हैं फ्रेंट सबसे पहले हम लोग समझते हैं Axial Skeletal यानि अक्षिय कंकालतंत्र और इसके बारे में हम लोग समझेंगे बाद में ठीक है चलिए हम लोग समझते हैं Axial Skeletal यानि अक्षिय कंकालतंत्र के बारे में हम लोग समझ रहे हैं तो द है तो 206 में से जो असी हड्डिया होती है वो किसमें आती है फ्रेंट्स आपके अक्षे कंकाल तंतर में आएगी और जो बाकी की 126 होगी वो किसमें आएगी उपांगे कंकाल तंतर में आएगी अब असी में क्या क्या आएगा बात को समझो आठ फ्रेंट्स आपके cranial bones होती है cranial का मतलब क्या होता है फ्रेंट्स उपपर का कपाल खोपड़ी नहीं है पूरी इसका cranial का मतलब यह नहीं है पूरी खोपड़ी नहीं उपपर का पाट इसको हम लोग बोलते हैं कपाल clear है क्या इसको हम लोग हिंदी में बोलता है कपाल तो आठ तो फ्रेंट्स कपाल में होती है clear है क्या cranial में होती है और 14 facial bones होगी अपनी चेरे पर हड्डिया होगी समझ रहो ठीक है next हम लोग बात करते हैं friends 6 हड्डिया हमारे कान में होगी friends 3 हड्डिया इस वाले कान में होगी 3 वाली हड्डिया इस कान में होगी तो total कान में जो हड्डिया होगी वो कितनी हो जाएगी 6 हो जाएगी किया जल्दी से मुझे बताइए मैंने आपको क्या बोला सबसे पहले फ्रेंट्स क्रैनियल बोन्स की बात करता है यानि कपाल में कितनी होती है फ्रेंट्स आठ होती है ठीक है उपर वाले पार्ट में फिर हमारे फ्रेंज पे है ना चेहरे की जो हड़ी होती है वो कितनी होती है फ्रेंट्स 14 होती है इसके बा होती है ऐसे है एसे मतलब आप लोगव लो बकललो के में रहिकला जाए में पर इसमें क्लस्राश सभी का जो सभी है थैङलीच सभी क्य है इस समझगे क्या थमसब करके बताएए, यहां तक कोई दिक्कट देग्या, थमसब करके बताएए, clear है क्या, थमसब करके बतादीजिए क्या number of bones आपके पास में 29 आगई, इस कल में खोपड़ी में, जल्ली से बताजिए, जल्ली से बताजिए 29 bones आगई, आगई, तो friends, ankle में क्या हमारे पास में चहांचांबून 24 होती है ठीक है बात करें आगे एक छेस्ट पर बोन ओती है एक च्पाइबून टीby AO इस इसका फरेस्ट बोलते हैं च्हाती की इसका नाम होता नाम यह जानता है एक यह होती है और फरेंट्स आपके ती होती है दीन हेना एक इदर एक इदर फिर दूसरा यisma आएगा तीसरा जाल आएगा फिर छौता जाल कैसे बना हुगा कैसे स्ज्टाभया है क्या आप लोगम फील यह नहीं कर बार हो ठीक है फील करें चलू तो C со सबसे पहले हम भी बात करता है यह हो गया इसकल, खोपडी, तो खोपडी में मैंने इसके बताई है टोटल 29 इन गोंस बताई है, तो 29 बाताई है,तो 29 समझ गए क्या, समझ गए, अब फ्रेंड्स यह आप लोगों का क्या है, यह आपका क्या है वर्ट इभल कॉर्म है जिसको हम हमलोग हिंदी में पूलते हैं मेरू टंड तो यह आप लोगों काके मेर derived Special हो जाएगा मैंने एक बताया कि एक हडी भी होती है, एक चैस्ट बोन भी होती है, तो क्या आप लोग चैस्ट बोन देख पार हो क्या, यह जास्ट बोन देख पार हो क्या तॉल्दी से मुझे देखो यह एक जोड़ा बन रहा है नहीं बन रहा है देखो यह एक जोड़ा बन रहा है यह दूसरा जोड़ा यह तीसरा जोड़ा यह चौता जोड़ा यह पांच वज़ोड़ा तो टोटल कितने होता है यह बारा जोड़े होता है एक टोटल कितने होता है एक डो तीन चार प बताई है अभी गल्टकोलम्म होता वर्टीबल होता हो थीग है है चले आगे है चले आगे हम लोग चलते हैं अब इन चाला करते हैं सबसे पहले आपकी जो रिप्स है ना जो बात कर रहें पसलिया कैसे होती फ्रेंड्स रिप्स देखो से देख पार हैं कि देख रहें कि यह केपके यह रियर फैंस इसको रोक़े हैं एक दो तीन चार पाट 62 दिघेंगे आपको तो बारा इंटू दो चोई सड्डी आपके पास में हो जाएगी इतनी सी बात समझ में आ गए क्या समझ में आ गए क्या और फ्रेंड्स आप लोगों को अगर डाउट हो रहा हो कि यार यह वर्टीवल कॉलम जो है मेरू डंड कहां पर है यह चीज समझ में नहीं आ रही है मेर स्टोरें works doesn't fuck the doubt होता फोने नहीं होता खोपड़ी का पारिया अलग हो गया क्या इन तीन चीजों को समझा दूब अगर मैं इसको अगर तेक ही डैग्राम में समझो Freds देखो यह वाला डैग्राम उठा लो क्या इसमें किसी को वर्टिवल कॉलम दिख हा रा ही देखो यह अरा वर्टिकल ओ सबस्से अर भी और गाल पाHAHA अब आपका गईब ंपका है क्या आपके जो वर्टिवल कोलम होता है वर्टिबल कोलम क्या इसी के उपर चिपती है कि इस्ट्रण नही corrupt होता है यह समझाता हो अभी जाए होता ठीक है पूद घेप कि चयुक्त होता ठीक है और आपका जो फरंट से इसस टर नम है इस इस्टेंडम से connected होती है आपके रिप यहनी पसलिया सर समझा दो देखो समझो अब यहां पर आप लोगों को बस identify करना वर्टिवल कॉलम कौन सा है रिप कौन सा इस्टेंडम कौन सा है फ्रेंट्स यह रेड कलर वाली जो दिख रही है वो तो रिप से पसलिया है कोई प्रोजेक्शन है ना जो उसका उभार है वो जिस हड़ी में जूट रहा है देखो यह दिख रही है तो यह आप लोगों की कौन सी हो जाएगी स्टेंडम हो जाएगी चैश्बोन हो जाएगी आई होब आप लोगों को तीनों समझ में आ गई होगी ठीक है चलिए अब हम ल पाट आपके पूरी तो को परी को पडि यह व पाट क्लिए एंस अबальном बात करता है तो यह brain का protection करता कि इसका मस्त इसका करता है ठीक है क्या यह आपको मस्त किसका करता है ठीक है आई होप आप लोग को समझ मागे होगा ठीक है तो यह basically क्या है एक CT scan है human skull का जो मानव का जो कंकाल उसका CT scan है तो आप लोग देखोगी ऐसे दिखाई देखी क्या इसमें कोई यहां पर cranial bone होती है कितनी होती है comment करके बताओ सर 8 cranial bones होती है और facial bones कितनी होती है सर 14 होती है 14 और 8 कितने हुए 22 हुए च्छे हट्डिया किस में होती है कान में होती है 22 और 28 और एक higher bone यानि 29 समझ गया तो यहां पर हम लोग बात करते हैं यहां से देखो यह इसको मिल हम लोग बात करते हैं चौदा कौन से होती है आपकी facial bones ठीक है 14 जो bones होती है वह आप लोग की facial bones होती है तो अब इसमें आपके आठ जो HADDI है वो कहां कहां पर होती है कैसे ऊसको यादर के सारी चीजे में बताता हूं आप ठी है friends आपको पता है आपके फोन में क्या आता है OTP आता है क्या बिलकुलter OTP आता है क्या OTP होता है safety के लिए आता है नोजना कोई भी login कर ले है नur और फिर भी सेफ्टिक लिए आता है तो शेवे की स्पैलिंग वाजलो सी अरह समझ गए क्या तो यह जाएगा आपका इपका और आपका है यह पुर्ण यह होता है आपका टैंप लो तो सी पर यापको लिखते हो तो यह रहा है यह साथ में बताता हूं टेंशन ना लीजिए आप लोग ठीक है तो कैसे याद करेंगे जैसे मैं आप लोग को बोला आपके फोन में OTP आता है OTP को अबता है सेफटी के लिए आता है न तो सेफटी की स्पहलिए तो आपको जानतों के से कि यहां जाएगा temporal हो जाएगा इस से का आप लोगगा पएदय यह रही जाए इसलोग आप situat प्रूंट में आप मैं क्या यह 8 हो रही कि जल्ली से मुझे बताईए क्या यह 8 हो रही कि 1 2 3 4 5 6 8 नहीं हो रही इसका मतलब कोई बॉंच ऐसी है जो दो बरा रही है तो बस आपको एक नंबर याद रख लो 122 111 121 111 यानि जो आपके ऑसिबिटल जो बॉन होगी वह एक होगी टेंपरल दो होगी कर रहले क्या है जल्ली से मुझे मुझे बता दो है यह 8 बहूं सोगा है कि 10yu धुक्त उच्रफ्ट होगी कि जल्ली से कमेंट कर के बतान और क्या आगे हा समझ में याद रहीजाएगा क्या और चाव कि मैं इसको मिटान दूँ क्या मैं इसको मिटान दूँ इसम्तों कोई प्रोब्लम हम लोग रम कर दाइन है कि अब मैंने आप लोगों को बताया कि हमारे पास इस कलमेर, त्वन्टी नाइंद वंग्स है, उसमें आठ वो गया है, आठ आप लोग का वह सी हूंता है , यह व्हूद आप हैं। अब इसको कैसे याद रह będą हैं, बहुत दिक्कट होती इसको याद रखने में तो देखो एक जी ध्यान रख़ो इसमें सिंपल सी बात है इसकी भी ट्रिक बनाए गया जैसे मान लीजिए फ्रेंड्स आप कुछ पूछ के आए किसी गौवर्मेंट ऑफिस में जाके उन्होंने बोला कि लंच है बाद में आना ठीक है अब आपके फादर गए किसी गौवर्मेंट ऑफिस में उन्होंने बोला लंच है बाद में आना तो आपके फादर को वापी जाना पड़ेगा इत्ती दूर तो फ् information Lana obsession ौपापा जाएंगे वर्ना ठीक है इसे याद रहिए गा क्या फिर रिपीट कर रहा हूं 700 लाना प्र के पापा जाएंगी वर्ना अब इसमें एक शान्दा है friends ब accessories बास्ताइं वाला मामा वाला और जो लास्ट वाल 1 ms तो की साहरी तूटू है ठीक है तो आपकी मामा information लाना पापा जएंगे वर नग⁉ मे फ्रेंट पहले है वो आपकी वन होगी जो लास्ट वाली होंगी सारी त्यों से मामा से धौब तो इसे होगा Mandible, एक होगा Maxilla, एक होगा आपका Inferidnasal, फिर होगा आप लोग के Lacrimal, यह होगा फिर नेजल, फिर यह होगा आपके Pelletile, यह होगा आपका Gygomatic, यह होगा आपका Womer. फ्रेंट्सि वोमर कौन से होती, जैसे आप लोग के नाक में, नोज में 2-6 होती हैं, तो इनके बीच में जो आपका Divider होता है, तो वो अली होती है आपके Womer, ठीक है, तो बस आप लोग इसको ऐसे ज्यान रखे, इसके और जारे डिटेल में नहीं जाना, हम लोग General Science के पढ़ इसकी क्या है, मामा, इंफोर्मेशन, लाना, पापा जाएंगे, वरना, ठीक है, जल्दी से government करके बता तो, क्या यह आ गई क्या, तो फेशल स्पोन कितनी होगी, मैंने आप लोगों को बताया, 2-4-6-8-9-10-11-12, तो यह आप लोगों का 1-13-14, मतलब यह पहली और लास्ट मामा और लास्ट में वरना वली है ना, एक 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 बाकी साथी 2-2 है, तो यह आपकी 14 हो गई क्या, जल्दी से मुझे बता तो, यह आपकी 14 फेशल फोन हो गई क्या, क्लियर, आगे चले फ्रेंट्स, ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं, हमने इसकल की बात कर ली, इसकल की पूरी बात होगी है, पूरी बात नहीं ही, इसकल में हमारी फ्रेंट्स किसकी क्रोनियल की बात होगी है, ठीक है, क्रेंट्स की बात होगी है, ठीक है, अब हम लोग जो बात करेंगे, फ्रेंट्स किसकी करेंगे, मिडल एर की, ठीक हो फ्रेंट्स हमारा जो एर है, इसकी मेलियस यह आपका कान है यह आपका कान है इसके कान का फ्रेंट्स एक आउटर पार्ट होता है एक मिडल पार्ट होता है और एक इनर पार्ट होता है तो फ्रेंट्स मिडल यहां पर एक चीज़ ध्यान रखनी है friends question में पूचा जाता है कि जो सबसे चोटी अगर हड़ी पूचे जाए तो वह सबसे बड़ी पूचे जाए तो अगे बात करें जल्ली से मुझे बताओ क्या मज़ा आया मज़ा आया क्या थमसुब करकर बता दीजिए मज़ा आया ठीक है आगे हम लोग चालते हैं friends हमारी बात किस किस कि हो गई इसकल की बात हो गई खोपड़ी के बात हुरी हमारी खोपड़ी की बात हम लोगों कर ली Sowas जान के बता सकता है कि और हयर्ण कौन सी है तो फ्रेंड्स हइे ब्हून आप सकल में कांद कर रहो रहो यह ऑसकी हो तो है तो यहां आप लोगों देख पार हों कि यह लोग दोग नहीं pagar हो किया इस वारी तो फ्रेंड मैंने आपको बता सो हायाड होती है वह बकल के बेस पर होती है ठीक है मतलब जीप का बेस मालो ठीक है तो basicly इसका फ्रेंड मैं लोकेशन और बताता हूसि देख पार रही हो गया चाहिसे यूठेप कि बताओ जली से बता हो क्या देख पार हो गया क्लियर है क्या विज्वलाइजेशन हो रहा है क्या विज्वलाइजेशन हो रहा है क्या विज्वलाइजेशन हो रहा है क्या यह नहीं हो रहा है पहले तो यह हमारी कानी थी फैंड्स की हाइड बन की तो इसकल की पूरी बात हो गई क्या इसकल की पूरी बात हो गई तो नेक् कि मतलब का होता है 24 सद्धिया होती है अब यहाँ पर एक बहुत चांदर कॉंचेट आता है कि आपका रेस होता है यह किसकी फोर्टेक्शन करता है जो आपके हड देख रहा हैसमझपार हो क्या थमसप करने बताइए ठेक है अब करेंगे फ्रेंट्स यहां पर मैंने आप लुगों को बताया कितनी रिप्स होती 12 पेर बारा जोडे होते हैं अप लोग देक पार गया यह आपकी पहली रिप यह आपकी दूसरी रिप तीसरी रिप चौथे रिप पाचवे रिप छटे रिप साथ रिप आठ वी रिप नवव प्रेप्स में बात करूं तो आप देख पारों फ्रेंड's कितने पेर हें आधान फ्रेंड हो टो इसस आपके होगे ना यहусовकित Nieं नीथ balance प्रेंड्स किसीया और दलान से आप है क्वाली अपार आ दाओ है और कि बीच वाली मैंने अभी बताया कौन सी है इस ट्रणम में चैस्ट वह दिच है समझ पार हो गया तो इसमें हम लोग क्या करेंगे फ्रेंट ध्यान से समझो मैंने आप लोगों को क्या बोला कि जो बीच वाले उपर की जो साथ हड्डिया है एक दो तीन चार पाच छे चैस साथ फ्रेंट्स यह क्या स्टंडम से कनेक्टेड है क्या क्या यह चैस्ट बोन से कनेक्टेड है इसलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं ट्रू रिपस बोलते हैं इसको हम लोग क्या बोलते हैं ट्रू रिपस बोलते हैं समझ गए क्या कोई दिक्कत है गया नहीं है फ्रेंट्स नेक्स हम लोग बा बताओ ठीक है तो एको डाग्राम समझते हैं यहां पर देखिए फ्रेंट्स यह आपकी पहली यह दूसरी यह तीसरी यह चौती यह पाच्वी यह छट्टी यह सात्वी तो क्या मैं बोल सकता हूं क्या कि जो सेवन पेयर है वो स्टेर्णम से यह connected है इस टंडम से connected है फ्रेंट्स चैस्ट बोन से connected है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं ट्रू रिप्स बोलते हैं समझ में आई नहीं है यह आवा तभी बताओ यह भी भी नहीं आई अरे देखो यहां पर एक दो तीन चार पाच छे साथ यह साथ आप लोगो रिप्स के प यहां पर दिख रहोगा एक दो तीन इसको हम लोग क्या बोलता है फ्रेंट से बेसिकली इससे connected होता लेकिन प्रॉपर्लि नीचे तक नहीं यह तो इसको हम लोग बोलता है फ्रेंट्स क्या फॉल्स इसको बोलता और जो नीचे वाली उतिने ग्यार्वी बार्वी नंबर की जो नीचे वाली होती है ग्यारवी बारवी नंबर की वो आपस में एक दूसरा कनेक्टेड होती है इसलिए हम लोग उसको बोलता है floating ribs इसलिए हम लोग उसको बोलता है floating ribs तैरती होई पसलिया floating ribs समझ में आ गया क्या friends तो आप लोगों को क्या ध्यान रखना है कि जो वन से सेवन वाली होगी वो कौन सी होगी true ribs होगी clear है क्या जो आपकी 8 से 10 होगी वह आप लोग की false ribs कहलाती है और जो ग्यार भी और बार भी होती है कि इसको हम लोग floating ribs बोलता है ठीक है यह आपकी false ribs है और यह आप लोगों की floating ribs है क्या यह याद रहे जाएगा क्या मैं अगर आप लोगों से पूछों जल्दी से मुझे बताओ ठीक है क्लियर है क्लियर है चलिए next हम लोग बात करते हैं इस्टर्णम की जिसको हम लोग chest bone भी बोलते है छाते की हडी भी बोलते हैं तो friends तो आपकी पहला दूसरा तीसरा चौटा पाच्वा चटा साथ वादे को इससे इससे connected है और बाकि यह आप लोग की जो तीन है वह आप लोग की इनसे से नहीं और यह बाकि नीचे वाली आपस में दूसर होती है जिसको नोग बोलते हैं यहां पर बात समझे जिसको भूड़ भूते हैं यह आपका क्या होता है क्या एक होती है तो आइच्ञ अपलोगों को इसमें friends कितनी होती है 26 हड्डिय होती है कौन-कौन सी होती है सारी एक एक चीज़ समझेंगे क्या आप लोग देख पार होगे वर्टरिबल कॉलम बिल्कुल आप लोग देख पार होगे तो इसमें friends हम लोग हड्डी अकाउंट करते हैं बोन्स काउंट करते तो ध्यान से और किसका पर्ट है आपके एयग्जियर ले अक्षय कंगाल का पर्ट है बिल्कूल फ्रेंट्स बाथ करते हैं Rapid atom subscribe कि 26 अभी sitting बात समझ में आ गया अब ख़्या कॉम को यह लोगी देख पार किए रहाट वह आपका स्ञेट है अब is इसमें कौन-कौन सी होती है ध्यान से समझ लो 26 होती है कौन-कौन सी होती देख लो इसको हम लोग बोलते है थोरे सेस इसके बारे में हम लोग बात करते है नीचे तो यह आप लोग के क्या हो जाएगा फ्रेंट्स पार्च और वाला पार्ट आ गया तो इसको हम लोग बोलते है लंबर और इसके नीचे आता है फ्रेंट्स आपके सेक्रम इसके बाद में आता है कोकेx clear है क्या समझ पार हो क्या तो यहां पर आप लोग देखो उपर के 7 ama को लोगों ने कुछ और नाम दिया है नीचे के 12 को और नाम दिया है ठीक है 12 तक है 12 ठीक है लोगोव ने 5- 1975 को और नाम दिया है फिर हम इसको एक गेंग रहे है ठीक है समझ गें बताो ह। एक चीज हम लोग समझते हैं सबसे पहले फ्रेंट्स हम लोगों ने किसमें देखा उपपर जिसको हम लोगों ने क्या बोला सरवाइकल इसको हम लोग बोलता है सरवाइकल तो फ्रेंट्स इसमें कितने वर्टीब रहे हैं जल्ली से बताइए साथ होते हैं क्या तो इसमें साथ वर्टीब रहे होते हैं ठीक है य नेक्स लोग बात करते हें friends loomber के तो इसमें कीतनी होता है friends इसमें आपके पाछ वर्टीब होता है ठीक है next हम लोग कानी करते है साक्रम की तो friends साक्रम में केतनी होते हैं friends आप लोगों के डियान रखना यह आप लोगтовे डिफ्यूज होके एक मना लेती है ठीक है तो 206 डियों में हम लोग इसको कित्ता गिनते हैं as a one hole as a hole गिनते हैं इसको यह एक माना जाता है और फिर इसके बाद में आप लोग के अब लोग को यहां पर मिल जाएगी और भी मेरी फिलासे आप लोग को मिल जाएगी नाम सच करोगे तो वहां पर आप लोग मुलो पर लोग ढ़ोग मैंने आप लोग को बताया था हमनन बोड़ी आप लोगों की डिफरेंट डिफरेंट शीस्टम से बन की मिल्के बनी है ठीक है विभिन विबन तन्त्रों से मिल्के बनी होती है ईह ए और्फ। आप लोगों के देश्टर सिथ्ट्रम की पात्चन तंतर में तो कि इस इसमें कि इसमर्श मेंसे होती है बोन होती है एक है टेंडक होता है और आप लोगों से बात करूं होती है तो सभी का कुछ ना कुछ काम उता है जैसे मैंлучका करना इसका पाचन करना ठीक है तो similarly जो human skeletal system के अगर में लोग बात करें कंकल तंत्र की बात करें तो इसका भी कुछ न कुछ function होगा इसका भी कुछ न कुछ कारे होगा तो जैसे कि मैंने बताया friends इसमें bones भी होता है स्केलटन सिस्टम का है दूसरी बात क्या है जो इसमें हड़ी होती है कितनी होती 206 होती है एक बच्चों की टाइम यह कितनी होती 300 होती है जो मर्ज होगे friends कितना हो जाता है यह 206 हो जाती है clear next लोग बात करते हैं फ्रेंस functions क्या क्या है मैंने आपको बताया लोग बात करते हैं जो ब्लड से होता है उसका प्रोडॉक्शन करना इस प्रॉसे को हम लोग बोलते हैं इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं हेमटो पोईजिस clear है या अगर हम लोग बात करें इसका ब्लड सेल का पर होता है हड्डियों में होता है ठीक है तो फ्रेंट्स कौन से हड्डियों में होता है तो अगर बच्चों में हम लोग बात करें तो फीमर में होता है ठीक है यह थाई की एक हड्डी होती है ठीक है और अगर हम लोग बच्च यानि अक्षे कंकाल और एक था आप लोगों का एपेंडीकुलर को यह भी और यहां पर क्या आजाएंगे पर यहां प्लोगों के हाथ और पेर की जो भी बैक आएगी वह द्या ने उपांगिया में इसमें आप लोगों करेंगे गई इतनी थे फैंट सच्टी वर इसमें यह मिलको की इतनी होती tür involved ऑर क्यूक्त थो स्ट्व किfarण को होती है नहीं मैंने बताए तीन हडिया इस कानव में होती हैं तीन हड्विया इस कान में होती तो च्हेय आपके कान में हों स्अधिया है हायर बॉंस है हाय रफार्णों क्या स्टे offenders होती है यह द्लिस है है थिक है तो locally बार में हम लोगों ने एक बात करी चैस्ट बोन होती है इस टर्णम होती है जिसको हम लोग हिंदी में मतलब छाती के बोलता है तो इस टर्णम बोन से रिप्स कनेक्टेड होती है कितने पेर होते हैं तो बारा यानि चोई सद्धिया किसमें हो जाएगी ठीक है तो यह सारी चीज हम लोगों देखी फिर मैंने एक एक चीज हम लोगों डिसकल्स करें कि आप लोगों देखो रिप कहां पर है वर्टीब्राय कॉलम कहां पर है बताए है कि सर पीडेफ मिलेगा बिल्कुल टैली ग्राम चैनल पर मिल जाएगा आपको फिरम भी बात करी फिर्ट ने बात करेंग होता है आप लोगों का यह सवारे चों होता है यह किसका प्रोटेक्शन उनम्हीं करता है और दूसरी बात क्या है फ्रेंट इसमें कि इसमें मैंने आप आप लोगो बताया 8 cranial bones होती है कपाल के अधिया होती है और 14 facial bones होती है मैंने आप लोगों को याद रखने का तरीका तरीका क्या था कमेंट करके बताईए याद रखने का तरीका क्या था जल्ली से मुझे बताईए OTP safe mama information इसकी क्या बात करें इसकी मामा information लाना पापा जाएंगे वरना ठीक है तो वन से स्टार्ट था इसमें और बीच में सब में टूटू था इसमें OTP safe यह नहीं 112-111 इसमें याद रखना था नेक्स हम लोग बात करते हैं मिडल ये और शीगल्स ठीक है तो आपके जो कहान का जो मिडल वाला पार्ट होता है उसमें तीन आपकी हड्डीय उती इनकस होती है ठीक है और इसके बारे में को ने बात करता गर इसको डेटेल में देखे तो नदर जाकी मैंने तीन हुझ बताई और इसके बारे में आपको ध्यान रखना है एक जहां में पूछ आते इस च्छोटी है smallest in the human body जो human body होत हम लोग बात करते हैं देखो इसकी में एक्जेट लोकेशन बताऊं तो यह आपके बकल के विटी के बेस पर दिख रहा है आप लोगों को चलिए नेक्स हम लोगों ने बात करी फ्रेंट्स की इस पर मैंने बता है 12 पेर्स होता है कुल कितनी हो जाएगी 24 हो जाएगी तो इसम चीजा में लोगों ने देखी कि जो आपके रिफ's होती है उसमें कि से साथ तक तक स्टरणम से जूरी होती है जिसको हम लोगों नहीं क्या बोला था हैस देक ओ यह लिख देता हूं आपर 12 है तो इसको लोग वोड़ेंगे और यह आप लोगों का केवल फॉल्स है ठीक है कि सर इसकी बाकी क्लास कप पूरी करवाओंगे जब आप लोग चाहेंगे तभी पूरी करवादेंगे ठीक है तो यह हमारी अगंड के बात तो आपको क्लास आके पसंद आई होगी कमेंड करके बताना क्लास आप लोग कैसे लगी स्कलास के बाद में ठीक है इसको फिर अगले बार अपका एपनिक्लर ऑडो चाहिए डैकृतल कды को बता दू मैं अनकेड में free classes आप लोग को पढ़ा रहा हूं तो आप लोग उनको जॉइन कर सकते हैं इस class की PDF आप लोग को इस टेलिग्राम चैनल से मिल जाएगी और इस ग्रूप से आप लोग दो तीन तारीक याज तो आज यह class नाहीं होई आज किसे लिए वज़्ज जैसे वड़ना आपकी हर और अफ लिए तो पाच को गी आप लोग की ठीक है तो इन लेर्निंग आप डाउनलूड करेंगे इंस्ट्राल करेंगे ओपन करेंगे चूज और गोल में करेंगे यहां पर आप लोग मेरी प्रोफाइल आएगी इसको आप लोग को सारी और अग्यादमी पर यदि आप लोग सब्सक्राइब आपको पता है बहुत फाइडा है एक सब्सक्राइब बहुत सारे पर लगाएंगे तो आपको 10% डिसकाउंट मिल जाएगा तो आज के लिए इतना लोगी तो आज के लिए क्लास इतना ही रखते हैं थैंक्यू सो मच टेक कियर बबाए